मावारत में दो चरित्र हैं ऐसे जिनको बहुत कम गाया जाता है लेकिन उनके चरित्र से बहुत शीखने को मिलता है पहला करना दूसरा एक लब्य है सुनना चाहेंगे मैंने आपको कहा था कैई लोग विपत्तियों में घिरकर मुसीवतों में घिरकर नास्तिक बन जाते हैं बन जाते हैं कैई लोग ऐसे बन जाते हैं कि धरम ही परिवर्टन कर लेते हैं ज्यान देन योग की बात है जो लोग कहते हैं कि मैं नास्तिक होता जा रहा हूं क्यों कि भगवान हमारी मदद ही नहीं करता भगवान है कहां है तो उसे हमारा दुख नहीं दिखता तो आज मैं उसी प्रसंग को आपको बताना चाहता हूँ जब पता चला कि करण महावारत का युद्ध होगा तो महावारत का युद्ध जब निश्यत होगा तो भगवान सी कृष्ण ने सोचा एक युद्ध कौरवों की तरफ ऐसा है जिसे अगर पांडबों की तरफ ले लिया जाए तो पांडबों की विज़े आज ही सुनिश्यत हो जाएगी आज ही वो युद्ध आ जाए तो और उस युद्ध का नाम था करण किसी ओर पर नहीं ये जिम्मेदारी छोड़कर भगवान सी कृष्ण करण को समझाने के लिए स्वेम गए बगवान ये भी नहीं चाहते थे कि छोटे वाई के द्वारा क्वेज़े भगवान तो जानते ही थे कि इसका पुतर है इसलिए भगवान ये नहीं चाहते थे कि छोटे भाई के हाथ से ऐसा युद्धा मारा जाए उसे बचने के लिए भगवान स्री कृष्ण करण के पास में गए और करण से कहा करण बहुत आदर करता था भगवान का बहुत आदर करता था स्री कृष्ण का तो कर्ण ने भगवान श्याम सुन्दर को देखा प्रणाम किया आदर किया और कहा है माधव बताओ मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ भगवान श्याम सुन्दर ने कहा कर्ण ये बात सुनेश्चित हो चुके है कि युद्ध होगा और मैं ये नहीं चाहता हूँ कि तुम युद्ध अधर्म की पक्षकियोड से करो ये जगत जानता है कि दुरियोदन अधर्म के साथ युद्ध कर रहा है अब पांडव धर्म के साथ युद्ध कर रहा है पांडवों के साथ धर्म है कौर्वों के साथ अधर्म है तुम जैसे महान युद्धा को अधर्म का साथ नहीं देना चाहिए तुम जैसे युद्धा को महारती को धर्म का साथ देना चाहिए करण ने कहा माधव आप मेरे यहां पधारे आपका स्वागत है परंत एक बात बताईए मुझे इस समाज ने दिया क्या जिस दुरियोधन को आप कह रहे हैं वो अधर्मी है सच कहूं तो आज मेरे पास जो भी कुछ है वो दुरियोधन का ही दिया हुआ है यह जो मान है यह समान है यह जो राज्य है मुझे सिर्प दुरियोधन ने दिया है क्रिश्णा मैं जानता हूँ मैं राधे नहीं हूँ लोग मुझे राधे कहते हैं पर मैं यह जानता हूँ कि मेरा जनम्भी की शिक्षत्राणी के गर्व से हुआ है यह करण की वेदना यह करण का दुख मैं यह जानता हूँ कि मेरा जन्म भी किशी क्षत्राणी के गर्ब से हुआ है मैं सूत्पुत्र नहीं हूँ लेकिन मुझ जैसे बालक को जन्म लेते ही किसी माने त्याग दिया तो इसमें मेरा दोस है मेरा क्या दोस है मेरा क्या दोस है वो तो उस मा का दोस है जिसने मुझे जन्म दिया मुझे जन्म ही क्यों दिया और जन्म दिया तो मुझे त्याग क्यों दिया इसमें मेरा क्या दोस है मेरा कोई दोस नहीं फिर भी उस दोस्त को मैं डो रहा हूं मुझे सूत पुत्र कहा जाता है इसमें मेरा कोई कसूर नहीं मैं दुनाचारे के पास में गया मैंने कहां मैं आप से शिक्षा दनुस विद्या सीखना चाहता हूं तो उन्होंने कहा तुम सूत पुत्र हो मैं तुमें शिक्षा नहीं दे सकता क्योंकि मैंने सिर्फ शत्रियों को धनुस विद्या सिखाने का बचन लिया है मैं यह जानता था उनका पुत्र तो ब्रामन पुत्र हुआ फिर भी वो अपने पुत्र को धनुस विद्या दे रहे थे पर मुझ पात्र को भी कुपात्र बना दिया मुझे दनुस विद्या नहीं सिखाई क्या ये मेरा दोस्त था कि मेरी माने मुझे जन्म लेते ही फेक दिया छोड़ दिया, त्याग दिया मुझे सूत पुत्र कहा गया मेरे योग होने पर भी दुनाचारे ने मुझे विद्यादान नहीं दिया ये मेरा दोस्त है इतना ही नहीं कृष्ण मेरे गुर्दे परशुराम भगवान एकनेक शत्री नहोने की बज़े से मुझे विद्यादान नहीं दिया दनुस विद्या नहीं सिखाई और दूसरे ने मुझे शत्री समझ कर ये साप दे दिया कि तुमने जो बिद्या सीखी है ये तुम्हारे काम नहीं आएगे तुम भूल जाओगे एक निक शत्री न समझ कर मुझे छोड़ दिया एक निक शत्री समझ कर मुझे साप दे दिया ये मेरा दोस है मेरी माने मेरा त्याग किया ये तो मेरा दोस्त नहीं इतना ही नहीं एक गव चराने वाले गवाले ने भी मुझे इसलिए साफ दे दिया क्योंकि मैं अंजाने में मेरे बान से उसकी गाई मर गई तो उसने भी मुझे साफ दे दिया मेरा दोस्त नहीं था मैं जानता हूँ कि वो जिद्धी है, मैं जानता हूँ कि वो कुमार्ग पर जा रहा है, मैं द्रोवधी के स्वयमबर में उन सभी योध्धाओं से स्रेश्ट था, जो स्वयमबर में मौजूद थे, में मच्च वेदन कर सकता था, उस मच्चली की आँख को में निशाना बना सकता था, लेकिन द्रोवधी ने भरी सवा में मुझे सूद पुत्र का, एक योधा का अपमान किया, ये बार बार अपमान सहाए कृष्ण में ने, आज जो भी मेरे पास है न, वो दुर्योधन का दिया हुआ है, और मेरा धर्म कहता है, जिसने तुमारा मान रखा है, उसको बिपत्तिकाल में अकेला छोड़ कर कभी नहीं जाना चाहिए, मैं अपने दुर्योधन के साथ खड़ा हूँ माधव, वो मेरा मित्र है, मेरे पास जो कुछ है वो उसी का दिया हुआ है, कृष्ण मुस्कुराए, सुनते रहे, बीच में नहीं बोले, डिश्टार नहीं किया, सिर्फ सुनते रहे, सुनते गए, सुनते गए, स्री कृष्ण नहीं कहा, हो गया, वो ले जी, वो ले सुनो, इतनी सी विपत्तियों में तुम अधर्म का साथ दे निकले तयार हो गए, सुनो में तो मैं अपनी विपत्तियां सुनाता हूँ, और सुनो कृष्ण के चाहने वालो, थोड़ी थोड़ी बात पर माला छोड़ के भाग जाने वालो, इच्छा पूरी नहोने पर मंदिर न जाने की कसम खाने वालो, सुनो, ध्यान से, सुरी कृष्ण बोले करण, तुमने तो यह सब जन्म के बाद सहा, जरा मेरे जीवन की भी कहनी सुनो, मेरे जीवन में तो विपत्तियां मेरे जन्म से पहले ही बार खड़ी थी, मेरा जन्म भी नहीं हुआ था, उससे पहले मेरी मौत मेरी प्रतिक्षा कर रही थी, मेरी मौत मेरी प्रतिक्षा कर रही थी मेरे जन्म से पहले, मेरे जन्म से पहले मेरे जितने भी भाई हुए उन सब को मार दिया गया था, किसी और के हातों से नहीं मेरे मामा के हातों से मार दिया गया था मेरे जन्म से पहले क्या कहोगे करनो उस बात को जिस दिन मेरा जन्म हुआ उसी रात को मुझे जन्म देने वाली मा अपने पिता का त्याक करना पड़ा था उसी दिन त्याग करना पड़ा मुझे जिस दिन मेरा जन्म हुआ थोड़ा सा बड़ा हुआ मुझे विश्प पिलाने के लिए पूत न पहुँच गई आग में जलाने की कोशिस की गई मुझे आग में जलाने की कोशिस बार बार अनेकों राख्यसों के द्वारा मुझे मरवाने की कोशिस की गई तुमारा बचपन तो सस्त्र विद्या में सीखा तुमारा बचपन सस्त्र विद्या सीखते हुए निकला लेकिन मेरा पूरा बचपन गवें चराते हुए वीता तुम्हारा तुम्हें प्राप्त हुई सथर विद्या मेरी तो गुर्कुलम की विद्याई 16 वर्ष की वस्था में प्रारम हुई है जन्म देने वाली मा को छोड़ दिया कव जन्म लेते ही और फिर 11 वर्ष वाद उस मा को भी छोड़ना पड़ा जिस माने मुझे पालपोस के इतना बड़ा किया अपनी प्यारी गोपियों को छोड़ के आना पड़ा अपने प्यारे ग्वालबालों को छोड़ के आना पड़ा अपने मैया बाबा को छोड़ के आना पड़ा इतना ही नहीं है मतुरा आने पर भी जरासन ने एक बार नहीं 17 बार मेरे उपर चड़ाई की अपने लोगों की रक्षा करने के लिए मुझे अपना सैड छोड़ के जाना पड़ा अपना नगर छोड़ के जाना पड़ा और द्वार का में भी रहते हुए अनेकों कष्ट सहे बार-बार लड़ाईयां लडनी पड़ी बाब जुद इसके इतनी विपत्तियों के कृष्ण कभी अधर्म के मार्ग पर नहीं गया उसी मार्ग पर डटा रहा जानते हो क्यों? कितनी भी कठिन परस्टियां क्यों नहुँँ? कोई भी कठिन परिश्टिति तुम्हें अधर्म के मार्ग पर जाने कलिए परमिशन नहीं देती, आग्या नहीं देती, अगर मार्ग में सिर्भ कांटे ही कांटे हो, माना मार्ग में कांटे ही कांटे हैं, लेकिन मार्ग छोड़ के भागने से तो बढ़िया है अपना हरे कदम सो समझ के रखो कि तुम्हें अगला कदम कहां सुरक्षा प्रदान कर सकता है एक-एक मार्ग, एक-एक कदम, स्टेप बाइ स्टेप रखो किसी भी इस्थती में, कोई भी कठिन पस्थती तुम्हें अधर्म के मार्ग पर चलने की अग्या नहीं देती बिर्कुल भी नहीं देती और जो ऐसा मानते हैं, उन्हें कठिन परिस्थतियों का देखिए, बिपत्तियां कितनी आई, मुश्किलें कितनी आई, चिनोतियां कितनी आई ये मैत्पून नहीं है उन्हें चिनोतियों के आने के बाद, तुमने रियक्ट कैसे गया उन्हें चिनोतियों के, बिपत्तियों के, मुसीवतों के, प्रॉब्लम्स के आने के बाद, तुम्हारा रियक्शन कैसा है, ये तुम्हारे लिए पहला मैत्पून है जब तुम्हारा रियक्शन उसके मताबिक हो वो तुम्हें धर्मात्मा और अधर्मी बना देता है माना रास्ता कांटों से भरा है पर अगला कदम समाल के रखो ये थोड़ी न मना है माना रास्ता कांटों से भरा है पर अगला कदम तुम सोच के रखो ये थोड़ी न मना है चिनोतियां दुख मुसीवत परिशानियों से घवरा कर जो व्यक्ति कुमार्ग पर चला जाता है वो एक जन्म नहीं अनेकों जन्मों को बरवाद कर लेता है मनश्च जीवन ही ऐसा है जिसमें हरे कस्ट को सहते हुए भी जो धर्म के मार्ग पर चलता रहता है वही मेरे गोविंद को प्राप्ट कर पाता है क्या बोलना पड़ेगा जोर से अब बताए समझाने वाले कौन स्री कृष्ण दुरियोधन की बाद छोड़ो कर्ण भी समझा गया इतना सुन्दर उपदेश भगवान ने दिया इसके बाद भी कर्ण भ्यापक धर्म को समझ नहीं सका धर्म बड़ा भ्यापक है मनश्य जीवन मिला ही इसलिए है जिसमें हम कठिन से कठिन परिस्थिती का सामना करें अपने से जिनको हम भगवान कहते हैं उनके चरित्रों को पढ़ो और ध्यान से पढ़ो और ध्यान से पढ़कर देखो कि कठिन परिस्थिती में भगवान ने भी कहीं धर्म का त्याग किया क्या अचा राम जी की तो बात अलग है वोनोंने तो सीधे-सीधे का कि जो हो जाए हो जाए मैं तो कुछ कुछ कृष्ण जी की बात अलग है कृष्ण जी कहते है मैं जूंट भी बोलूँगा तो धर्म की रक्षा के लिए मैं चोरी भी करूँगा तो धर्म की रक्षा के लिए मैं रण चोड़ भी नाम रखवाँगा तो धर्म की रक्षा के लिए मैं युद्ध भी नहीं लड़ूंगा तो धर्म की रक्षा के लिए और पिना लड़े भी युद्ध जितवा दूँगा तो भी धर्म की रक्षा के लिए यदाय यदाय धर्मस्य गिलानेर भवती भारत हा अफ्यो थानम अधर्मस्य तरदात्मानम स्रजाम में हम परित्राणाय सादूनाम विनासाय चदुष्करताम धरम संस्थाप नार्थाय संभवामी युगे युग युवान तर तक मैं आता हूँ किसलिए शिर्फ धर्म गिलाख्षा के लिए हे कृष्ण प्रेमियू आज इस प्रसंग के माध्यम से मैं आप से एक ही निविदन करूँगा कर्ण बनने की कोशिस मत करना बनना हो तो कृष्ण का अर्जुन बनने की कोशिस करना कर्ण कर्ण में और अर्जुन में अंतर है बल्वान तो कर्ण भी बहुत है और में अगर ये अत्षय युक्ती नहीं होगी शमा करे बगवान साइद अर्जुन से जादा कर्ण बल्वान है परंत्वे कमी है निज स्वार्त की खातिर वो अधर्म के साथ खड़ा हो गया और कर्ण कृष्ण के समझाने से भी नहीं समझे यहां पर एक बहुत अच्छा उधारन प्रस्तत होता है कि जो अपने बड़ों के बात को नहीं मानता अंतो तो गत्वा उसके जीवन में पराजय ही लिखी जाते